आप देख रहे हैं gyantu का यूट्यूब चैनल। Bihar ssc द्वारा आयोजित 10+2 पर आधारित परीक्षा की अगली कड़ी में आपका स्वागत है। इस अगली कड़ी में बारी है Reasoning की analogy की। ये analogy की बारी अल्फ़ाबेट के ठीक बाद आई है। अल्फ़ाबेट के जितने भी वीडियोस आए पार्ट 5 तक, आपसे अपेक्षा होगी उस वीडियो को देखें, क्योंकि उनके बहुत सारे फॉर्मूले फॉर्मूले को या उसके कुछ डेटा को analogy, classification, series, inserting the missing character और भी कई चैप्टर्स में इस्तेमाल होना है। इसलिए आपको मेरी सलाह होगी कि आप निश्चित तौर पर एक बार अल्फ़ाबेट के सभी वीडियोस को देखें। आइए analogy प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले छात्रों analogy की चर्चा करें हम लोग तो उसकी इंट्रोडक्शन, उसका परिचय, उसकी डेफिनेशन तो हम लोगों को चाहिए। ठीक है, ये कहना एक अलग बात है कि भाई हम डायरेक्ट अब तैयारी कर रहे हैं, कुछ ही क्षणों में हमारी परीक्षा होने वाली है, परिचय पर कहाँ जाएं, हम सीधा-सीधा क्वेश्चन ही बनाने लगते हैं। ये बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि छोटा चैप्टर analogy, अगर आप analogy से परिचित हैं पहले से तो निश्चित तौर पर यह बात आपके मन में चल रही होगी कि यह चैप्टर क्या है, 5 मिनट में सीखो, 15 मिनट में क्वेश्चन बनाओ, बात खत्म। ऐसा नहीं है छात्रों, analogy के तह में जाने की जरूरत है। और आप देखेंगे अभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का जो एग्जामिनेशन हो रहा है उसमें प्रायः क्या देखा गया, analogy के प्रश्नों की बहुतायत रही है। analogy का प्रश्न बहुत रहा है और 5 प्रश्न पूछे गए, पांचों प्रश्नों का जवाब हमने सही दिया, लग रहा है हमने सही दिया, जब आंसर किया आता है तो फिर उसमें एक दो गलतियां क्यों होती हैं, तो फिर अपना गुस्सा आयोग पर छोड़ते हैं, गलत गलत आंसर दे रहा है। जी नहीं, गलती हमारी होती है, हम उसके तह तक पहुंचना नहीं चाहते, हम चाहते हैं ऊपर ऊपर से काम हमारा हो जाए, analogy फिनिश हो जाए। analogy चैप्टर छोटा है, एरिया बहुत ब्रॉड है, बहुत ब्रॉड एरिया है, बहुत काम करने की जरूरत है। हाँ, ये कहना ठीक है कि भाई हमारे पास समय कम है, तो समय कम रहते हुए अधिक मेहनत करने की के तरीके को हम लोग gyantu में सीखेंगे। कैसे करेंगे analogy पर भारी पकड़ कैसे बनाएंगे, इसको सीखिए। सबसे पहले आप analogy का परिचय प्राप्त करना चाहेंगे। हिंदी में अगर analogy को पुकारा जाए तो सादृश्यता, समरूपता भी पुकार सकते हैं आप। सादृश्यता कहने का मतलब एक समान दिखने वाला, समरूपता एक रूपों वाला। लेकिन इससे काम नहीं चलेगा, इससे भी और कुछ स्टेप हम लोगों को आगे रिसर्च करने होंगे analogy के बारे। छात्रों, दो टर्म के बीच आप देखेंगे, वर्णों के बीच हो सकता है, वर्ण अक्षर या लेटर जो भी कह रहे हैं, या किसी एलिमेंट या किसी शब्द, वो शब्द मीनिंगफुल हो या मीनिंगफुल ना हो उससे कोई मतलब नहीं। analogy तो दोनों से प्रश्न पूछता है।
अब आप सोचेंगे दो शब्दों के बीच, दो वर्णों के बीच जो वास्तविक संबंध होता है, क्या रिलेशन होता है दोनों के बीच? कोई एक तो नहीं। क्या उसके सिर्फ सामान्य दिखने से या समान रूप हो जाने से ही गुण होता है क्या? नहीं, कुछ तो गुण कार्य प्रणालियों पर भी आधारित होता है। अगर आप में और हमारे में गुण देखा जाए तो मिल नहीं रहा, आप टीचर हम स्टूडेंट, ये टीचर नहीं मिल रहा, फिर भी हम लोग समरूप कैसे हैं? जानते हैं, पढ़ते तो हम भी हैं, पढ़ते तो आप भी हैं, दोनों की कार्य प्रणालियां समान हैं, तो हम लोग analogy के दृष्टिकोण से समान हो जाते हैं। तो analogy के तह में थोड़ा जाएंगे। आप देखिए, अगर अच्छा एक प्रश्न ही आपके सामने अगर दिया जाए तो आप देखिए एक आसान सा प्रश्न, और उम्मीद करते हैं सब लोग इसका जवाब देंगे। आम का रिश्ता अगर फल से है तो आलू का रिश्ता किससे? आम फल से संबंधित है। देखिए ये जो अनुपात और समानुपात का चिन्ह है, इस समानुपात से पहले के दो शब्दों के बीच एक वास्तविक रिलेशन है, और इन दोनों के बीच जो वास्तविक रिलेशन है वही वास्तविक रिलेशन आलू का जिस वर्ड के साथ होगा, अगर वो आप दे पाए तो यह प्रश्न बिल्कुल सही हो जाएगा। और आपका पहला जवाब लगता है कि सब्जी होगी। आप आम बोलचाल की भाषा में ऐसे कहते हैं आम फल है तो आलू सब्जी। तो क्या गलती नहीं हुई? गलती हुई। ऑप्शन पर भी नजर रखना था हम लोगों को। अब ध्यान दीजिए, आम और फल में क्या रिश्ता है? आपने आम और फल के बीच जो रिश्ता दिया है, सेम रिश्ता इधर दो टर्म के बीच आप अगर रखते हैं तो वो analogy को सेटिस्फाई करता है, analogy को परिभाषित करता है। और अगर इधर कुछ कह रहे उधर कुछ कह रहे, इसका मतलब ये सही जस्टिफिकेशन नहीं है। आलू आम एक फल है, छात्रों आलू एक सब्जी तो नहीं है। आलू सब्जी नहीं है, आलू की सब्जी होती है। अंतर देखिए बातों में। यहां आप कह रहे हैं आम फल होता है, आलू सब्जी होती है ना। सब्जी तो तब होगी ना जब आलू को काटेंगे, धोएंगे, काटेंगे, उसमें नमक हल्दी मिर्च क्या क्या लगाएंगे, then वो सब्जी तैयार होगी। यानी आलू में कुछ कार्रवाइयां करनी पड़ती हैं तब वो सब्जी बनती है। आलू खुद में सब्जी नहीं है। हाँ, आम खुद में फल है, तो आलू खुद में क्या है? तना है, स्टेम है। आपको यहां जवाब तना देना चाहिए। अब आप कहेंगे कि भाई इतना डीप में जाएंगे हम कैसे, हम कैसे समझेंगे? आप समझिए, कोई भी वस्तु है उसमें चार गुण समझ लेते हैं हम लोग, चार गुण।
उन चार गुणों में किस गुण को प्रश्नकर्ता ने प्रश्न में रखा है, उसी गुण को हम लोगों को प्रदर्शित करना पड़ता है, देन analogy डिफाइन हो जाता है। समरूपता जिसको सादृश्यता कहते हैं, सिर्फ शब्दों से आप इसको नहीं कर सकते परिभाषित। कार्य प्रणालियां भी तो डिपेंड करती हैं उसमें, है ना। एरिया कैसे ब्रॉड हो जाएगा अचानक, वो भी आपको दिखाएंगे। क्यों ssc बिहार के बच्चों को analogy पर विशेष ध्यान देना है। और सबसे मजे की बात बताएं, जैसे ही आप analogy पर विशेष ध्यान प्रारंभ दे करेंगे, आपकी जिसको आप स्टैटिक जीके या ट्रेडिशनल जीके कहते हैं, उस पर भी एक भारी पकड़ बन जाएगी। प्रश्न बनाना था analogy का और कई ट्रेडिशनल या स्टैटिक जीके भी आपका मजबूत हो जाता है। आप थोड़ी देर में देखेंगे, बने रहिए वीडियो में, लगातार बिना स्किप किए हुए आपको वीडियो देखने हैं। हुआ क्या, किसी भी वस्तु में चार गुण, ये चारों गुण मेरे द्वारा नहीं दिए गए हैं, बहुत बड़े फिलोसफर ने दिया। पहला गुण, हम लोग अपनी भाषा में उस वर्ड को चुनते हैं। पहला गुण प्राथमिक गुण, प्राइमरी प्रॉपर्टी। दूसरा गुण सेकेंडरी प्रॉपर्टी, द्वितीयक गुण, जिसको कोर्स ऑफ एक्शन प्रॉपर्टी कहते हैं, कार्यवाही वाली वाला गुण। थर्ड इज सोशल प्रॉपर्टी, सामाजिक गुण। चौथा कोलैप्स प्रॉपर्टी, सबको नष्ट हो जाना है एक दिन। तो चौथी वाली प्रॉपर्टी बड़ा खतरनाक प्रॉपर्टी है भाई, छोड़िए, इससे प्रश्न भी नहीं पूछा जाता है चौथे से। तीन से तो पूछेगा, primary, course of action property और थर्ड इज सोशल प्रॉपर्टी। ये तीनों क्या है, इसको आ, अच्छे से समझिए तो आप बिल्कुल डिफाइन कर पाएंगे कि आम का फल से रिश्ता दिया था तो आलू का सब्जी क्यों ना देकर तना दिया गया। आप बिल्कुल इस बात को समझ पाएंगे। पहला जो गुण है प्राइमरी प्रॉपर्टी, प्राथमिक गुण छात्रों, ये प्राथमिक गुण, ये द्वितीयक गुण जिसको आप कोर्स ऑफ एक्शन प्रॉपर्टी कहते हैं, वह कार्यवाही वाला गुण है, कार्यवाही गुण है ना। तीसरा सोशल प्रॉपर्टी अर्थात सामाजिक गुण। ये तीनों गुण हमारे बीच, हमारे समाज के बीच विद्यमान हैं। अब समझिए इसको, प्राथमिक गुण किसको कहते हैं। एक नाम जो आपको विरासत में मिल जाया करता है वो आपका प्राथमिक गुण है, प्राइमरी प्रॉपर्टी। आप हैं क्या? विद्यार्थी। अच्छा, विद्यार्थी होने के लिए आपने बहुत परिश्रम नहीं की, बहुत कोशिश नहीं की, आप किसी को कहने नहीं कि भाई आज से हमको विद्यार्थी कहो, ऐसा कहा था आपने कभी? नहीं। यह नाम आपको विरासत में मिला है। अब आप क्या करेंगे, सेकेंडरी प्रॉपर्टी पर आइए, द्वितीयक प्रॉपर्टी, द्वितीयक गुण जो है कोर्स ऑफ एक्शन प्रॉपर्टी, या तो आप अच्छा पढ़ेंगे या तो खराब पढ़ेंगे। विद्यार्थी के तो दो ही गुण, या तो आप अच्छा पढ़ेंगे या तो खराब पढ़ेंगे। इस, इसको कहानी के रूप में ही समझिए, लेकिन बड़ी भली भांति समझिएगा, तभी आप analogy के प्रश्न को ठोक बजाकर हंड्रेड परसेंट सही जवाब देंगे, अन्यथा कंफ्यूजन रह जाएगी। आंसर की आने के बाद आप हतप्रभ हो जाएंगे कि आयोग ने क्या आंसर दिया, हम मान क्या रहे थे, क्योंकि बेसिक जानकारी जो है उसकी कमी हो जाती है।
प्राथमिक गुण कहाँ से है? विरासत में। कैसा वाला गुण? जिसके लिए हमने कोशिश नहीं की। क्या आम ने कभी कोशिश की? आम ने कभी कहा आपको या हमसे कि भाई आज से मेरे को फल बोलो? नहीं, विरासत में आम को हम लोगों ने फल कहा। द्वितीय गुण, जिस प्रकार आपको विद्यार्थी कहा गया, अब आप अच्छा पढ़ेंगे या खराब, सामाजिक गुण। तीसरा जो सामाजिक गुण है, समाज बैठा हुआ है आपके कोर्स ऑफ एक्शन, आपके द्वारा की गई कार्रवाई को जस्टिफाई करने के लिए। आप अच्छा पढ़ रहे हैं क्या? तो आयोग जो है, ssc आयोग, रेलवे आयोग, बैंकिंग आयोग, ये समाज है। इसको आपकी पढ़ाई अच्छी लग गई तो इससे नौकरी दे दिया, नई नौकरी मिले, नहीं लगी पढ़ाई अच्छी आपकी, भगा दिया आपको। ये समाज का नियम है। आपको करना क्या, सिर्फ कोर्स ऑफ एक्शन। आपको क्या ध्यान देना है, हमारा प्रश्न किस गुण पर है। तभी प्रश्न ने कहा आम का रिश्ता फल से, आम का विरासत वाला गुण है फल होना, तो फिर आलू का विरासत वाला गुण है तना होना। अगर आम का अचार होता या आम का जूस होता, आम में कुछ कार्रवाइयां करें तो अचार बन जाता है ना, ये उसकी कार्रवाई वाला गुण, secondary property, course of action property, then इधर भी कोर्स ऑफ एक्शन प्रॉपर्टी देनी होती है आपको, देन आलू की आप सब्जी दे सकते थे। बात समझ में आई? आम फल होता है तो आलू तना होता है, आम का अचार होता है तो आलू की सब्जी होती है। आलू खुद में सब्जी नहीं है। भाषागत आम बोलचाल की भाषा में चलो सब्जी लाने जा रहे हैं, सब्जी में क्या ले रहे हो भाई, तो आलू ले रहे हैं, ये आम बोलचाल की भाषा है, एक्चुअली वो है स्टेम, है ना। तो ध्यान रखेंगे आपकी प्रॉपर्टी क्या है, किस प्रॉपर्टी के आधार पर आपका जवाब जाएगा, ये ध्यान देंगे। यहां प्रश्नकर्ता ने किस प्रॉपर्टी को रखा है, सेम प्रॉपर्टी वहां देना है। अच्छा, आप देखेंगे दो का रिश्ता चार से दे दिया, सपोज दो का रिश्ता चार से दे दिया, पहला बंदा आया उसने कहा सर दो से गुना किया है, दूसरा आया सर उसने प्लस किया है, तीसरा आया उसने कहा फर्स्ट एलिमेंट का स्क्वायर किया है सर। अब बताइए तीनों प्रॉपर्टी जो हैं इससे रिलेट हैं। अब उसने तीन का रिश्ता आपसे पूछ दिया, ये लड़का कुछ जवाब देगा, ये लड़का कुछ, ये लड़का कुछ। जवाब वास्तव में गुणों के आधार पर तो एक ही होगा, और आयोग किसको मानेगा? प्राइमरी प्रॉपर्टी के आधार पर दिया गया उत्तर ही सर्वमान्य होगा, इस बात को याद रखेंगे। यही गलती होती है हम लोगों से। हाँ, अगर प्राइमरी प्रॉपर्टी के आधार पर दिया गया विकल्प वहां मौजूद नहीं है तभी सेकेंडरी प्रॉपर्टी के आधार पर दिया गया जवाब सही हो सकता है, या तृतीय के आधार पर। ऐसे नहीं, पहला जवाब प्राइमरी स्तर का होना चाहिए, प्राइमरी, प्राइमरी गुण वाला होना चाहिए, प्राइमरी प्रॉपर्टी वाली होनी चाहिए। इतना ख्याल तो आपको रखना पड़ेगा। तैयारी जो करनी थी आपसे हम बता रहे थे कि analogy पर विशेष ध्यान देना है, और बच्चे इस चैप्टर पर तो विशेष ध्यान देते नहीं, ध्यान कहाँ देंगे वो? चलो कैलेंडर कठिन चैप्टर, क्लॉक कठिन चैप्टर, मजबूत भी कर लिया उस चैप्टर को, पता चला कि प्रश्न ही नहीं था इस बार के एग्जामिनेशन में। गए ना आप, मेहनत भी चला गया हमारा। मेहनत हर एक चैप्टर में समान दृष्टिकोण से करना है, लेकिन मेरा मेरा कहना है इस परीक्षा के लिए ssc बिहार के लिए analogy, classification, series, coding decoding, inserting the missing character और अल्फाबेट, इस पर जिसने भारी पकड़ बना ली, जिसको आप गर्दा उड़ा देना कहते हैं, कर ही देंगे आप। इन खास ये जो चैप्टर का नाम ले रहे थे, इस चैप्टर पर आप भारी पकड़ बना ले तो, और बहुतायत भी है इसमें, क्वेश्चन की संख्या भी ज़्यादा होती है, तो ध्यान रखेंगे analogy में सबसे पहली बात कि वो पहला जो दो टर्म है उसने किस गुण पर रखा है, उसी गुण को इंटरटेन आगे करेंगे। दूसरी बात, ये ब्रॉड एरिया है। अब देखिए अभी तो आम फल चल रहा था, अचानक पूछ दिया, अचानक पूछ दिया, मान लीजिए टॉरिसेली का रिलेशन थर्मामीटर से, बताइए फ्रिज रेफ्रिजरेटर का रिश्ता किससे? ठीक है आपको नहीं आता है या हमको ना आए, हो सकता है ये, लेकिन सोचिए कहाँ चला गया प्रश्न हमारा, है ना। अब कितना आसान दे दिया आपको, भारत का रिश्ता दिल्ली से, सब लोग समझ गए। म्यांमार का पूछ दिया, आपका पड़ोसी राष्ट्र है वो, म्यांमार की करेंसी पूछ सकता है, भारत का रुपया दिया, म्यांमार का पूछ दिया उसने, अफगानिस्तान का पूछ दिया। देखिए एरिया कैसे कैसे धीरे धीरे ब्रॉड होता जा रहा है। अब बिहार की एग्जामिनेशन है तो बिहार का ट्रेडिशनल जीके तो मस्त चाहिए हम लोगों को। अगर भारत का रिश्ता मोर से है, पिकॉक से, तो बिहार का रिश्ता किससे है? देश का राष्ट्रीय पशु आपका हो गया तो इसका राजकीय राष्ट्रीय पक्षी, तो इसका राजकीय पक्षी कौन सा है, तो याद करना होगा ना। analogy की एरिया तो ब्रॉड है, आप ये भी समझ रहे हो। तो इसकी तैयारी के लिए सबसे पहले बेसिक थीम कौन कौन सी हम लोगों को निश्चित तौर पर पहले से आना चाहिए, तो उसमें से एक चीज हम लोगों को याद आ गया, ए टू जेड के सभी वर्णों की डिजिटल वैल्यू और उसकी अपोजिट वैल्यू हम लोगों को याद हो गई। कैसे? इधर वाली वैल्यू जो है वैलिड वैल्यू, वो तो हम लोग याद कर लिए, राइट वाली वैल्यू याद नहीं करते, वो तो सत्ताईस माइनस एन से आप प्राप्त कर ही लेते हैं। बारी बारी से देखेंगे इतने टाइप के छात्रों, इतने डीप में जाने का मेरा मकसद है कि आप जरूर तैयार हो जाएं कि इतने प्रकार के प्रश्नों का सामना करना पड़ सकता है हम लोगों को। सबसे पहली बात अगर करें तो शब्द सादृश्यता, वर्ड analogy या वर्ड सिमेट्री कह लीजिए इसको, जिसमें शब्दों का प्रयोग होगा। शब्द वो मीनिंगफुल हो भी सकते, नहीं भी हो सकते। अक्षर सादृश्यता, जिसमें अक्षर वर्ण तत्व शब्द से संबोधित करता है, फाइनली लेटर्स तो कहना ही है उसको। संख्या सादृश्यता, नंबर्स की बात होगी इसमें। अक्षर संख्या सादृश्यता, इसमें नंबर और लेटर्स दोनों का इस्तेमाल किया जा सकता है सामान्य जानकारियों के आधार पर। इसी बात की चर्चा कर रहे थे, यही तो इस चैप्टर को के एरिया को काफी ब्रॉड कर देता है। देखेंगे, डरने की इसमें कोई बात नहीं, डरेंगे आप नहीं।
बहुत आसान सा प्रश्न होता है। सादृश्यता की जोड़ी, पेयर ऑफ analogy भी पूछ सकता है, जहां एक करेक्टर देता था वहां दो दो देगा और क्या। और फिर समूहों के आधार पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। और देखा गया है Bihar ssc के द्वारा पूछे गए प्रश्नों में इन सभी टाइप्स की चर्चा लगभग लगभग हो ही जाती है। आगे देखते हैं, इन तीन प्रकार की वैल्यू को अगर आपने याद रखा है या तरीका जानते हैं तो सबसे कठिन माने जाने वाले प्रश्नों को देखिए भाई, जीके का जो प्रश्न है, ट्रेडिशनल या स्टैटिक जीके जिसको कहते हैं, उसके प्रश्न तो आपसे तभी बनेंगे जब वो डेटा आपको याद होगा। लेकिन जब नंबर से रिलेटेड या लेटर से रिलेटेड प्रश्न हो तो उसके लिए याद रखना जरूरी नहीं, तरीका याद है तो हमसे बन जाएगा। इसी उम्मीद से हम लोग सभी टॉपिक को पढ़ते हैं। छात्रों, सबसे पहले जो जवाब आपके पास सामने दिख रहा है वो वैलिड वैल्यू है। याद कीजिए, एफ की वैल्यू सिक्स, एच की वैल्यू एट, I nine और के अलेवन, इस प्रकार बहुत सारे लेटर्स की वैल्यू आप लोगों को याद है। Q seventeen, W twenty three, X twenty four, G seven, F six, L twelve, N fourteen, O फिर आदि आदि बहुत सारे याद है। आपको क्या देखना है, अपोजिट वैल्यू। ये कौन सी वैल्यू हो गई, यहाँ पर वैलिड लिखें, इसे जरूर मेरे साथ साथ राइट डाउन करेंगे तो याद होगा आपको। पहली वैल्यू तो हम लोगों को वैलिड याद रखनी ही चाहिए। दूसरी वैल्यू, दूसरी टॉपिक आप देखेंगे अपोजिट वैल्यू। ये क्या है, वही वैलिड मतलब ए की ओर से पुकारो तो वैलिड और जेड की ओर से पुकारो तो अपोजिट, जिसको आप इनवैलिड वैल्यू, रिवर्स वैल्यू या विपरीत क्रम का मान कहते हैं। अपोजिट वैल्यू के लिए हम लोगों ने फॉर्मूला पहले ही इन्वेंट कर लिया था, सत्ताईस माइनस एन, तो आप इसकी वैल्यू 27 माइनस सिक्स बराबर 21। बहुत अभी जो आप देख रहे हैं इसको बहुत अच्छे से देखेंगे। एच की वैलिड वैल्यू 8 है, आप फिर से 27 माइनस एन का प्रयोग कर अपोजिट वैल्यू निकालेंगे 27 minus eight is equal to 19। इसी प्रकार आई की 27 minus nine is equal to 18 और लास्ट में के अलेवन है तो 27 माइनस इलेवन बराबर 16। निकालना तो सीख गए। अब यहाँ क्या, जैसे ही मान लीजिए किसी भी प्रश्न में एफ आता है, सपोज किसी भी प्रश्न में एफ दिखा तो हमारे मस्तिष्क में एफ की वैल्यू 6 और एफ की वैल्यू 21 दोनों एक साथ दिखनी चाहिए। भाई एफ दिया है तो ये 6 का इस्तेमाल कर सकता है, हो सकता है कि ये 21 का इस्तेमाल कर रहा हो, जिसका भी इस्तेमाल करे। फाइनली तो भाई बाएं वाले जो दो एलिमेंट हैं उसके बीच रिश्ता ढूंढना है, तो वो एफ से भी रिश्ता बना सकता है 6 वाली वैल्यू को लेकर, एफ से रिश्ता बना सकता है 21 वाली वैल्यू को लेकर, वो किसी भी वैल्यू का प्रयोग करे, आपको दोनों वैल्यू याद आ जानी चाहिए। अभी और भी कुछ, अब सोचिए ये अपोजिट लेटर, ये अपोजिट लेटर क्या होता है?
ये भी 27 माइनस एन से ही बनेगा। तो लेफ्ट से अगर पहले नंबर को गिने तो ए ए और राइट से पहला गिने तो जेड, दोनों छोरों से समान स्थान पर आने वाला लेटर अपोजिट लेटर कहलाता है। तो सोचिए उधर से पहले नंबर पर कौन आया ए, इधर से पहले नंबर पर कौन आया जेड, दोनों दोनों छोरों से समान पोजीशन पर है, मतलब ये दोनों अपोजिट लेटर है। ठीक है, और, और स्टेप आगे बढ़ाइए, ए की वैल्यू कितनी, एक, जेड की वैल्यू कितनी 26, दोनों को जोड़ दीजिए 27, ये दोनों अपोजिट लेटर। अच्छा बी की अपोजिट कौन होगी, ये बोली जरा, वाई, तो बी और वाई अपोजिट, तो बी की वैल्यू 2, वाई की वैल्यू 25, दोनों को जोड़ दीजिए 27। तो क्यों ना ये कह दें हम, जिन दो वर्णों को जोड़ने से, जिन दो वर्णों की डिजिटल वैल्यू का सम 27 होता है वो अपोजिट लेटर कहलाते हैं। ए का जेड, बी का वाई, सी का एक्स, डी का डब्ल्यू आदि आदि। भाई इसको याद कौन करता है? ए का जेड याद करो, बी का वाई, सी का एक्स, डी का। अब खुजली बढ़ गई माथे में, याद किए हैं तो भूलेंगे ही पक्का पक्की। क्यों भूलने की बात भाई, 27 माइनस एन है, उसने कहा एफ का अपोजिट लेटर निकालो, याद क्या करना भाई इसको, 27 माइनस एन आपको पता है दोनों वर्णों को जोड़ने से 27 होता है और एक की वैल्यू आपको पता है तो दूसरी वैल्यू को निकालने के लिए ऑब्वियस है 27 माइनस समथिंग करना होगा, उसकी वैल्यू को घटाना होगा। तो याद करने की परंपरा खत्म कीजिए ना फिर। ये जब आप 27 माइनस 6 करते हैं 21, 21 नंबर पोजीशन पर रहने वाला लेटर you यानी एफ और यू, ये अपोजिट पेयर है। खुद जवाब दीजिए ना भाई, एच की वैल्यू 8, अपोजिट पेयर निकालने की कोशिश करेंगे, 27 माइनस एन 19, 19 पर एस, आप कह लीजिए एस और एच अपोजिट पेयर। आई का अपोजिट पेयर बताइए, ये अपोजिट वैल्यू है छात्रों, ये opposite value opposite pair, opposite letter में अंतर है। फिर 27 माइनस 9 करते हैं 18 अर्थात आर, आप कह लें आई और आर अपोजिट, के की वैल्यू 11, उसकी अपोजिट वैल्यू 16 और, और फिर आइए अपोजिट लेटर 16 पर पी, तो पी और के कैसा पेयर, अपोजिट पेयर। आज के अपडेट वर्जन में अगर जाएंगे, इधर आप लोगों ने कोई प्रीवियस ईयर बनाए, किसी का भी बनाइए आप, Bihar ssc क्या करता है भाई, उधर ssc सीजीएल और सीएचएसएल ने जो प्रश्न किया उसी से प्रेरित प्रश्नों को यहाँ पूछ देता है। तो वहां से क्या प्रेरणा मिल रही है, आजकल सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो स्क्रॉलिंग वैल्यू का। स्क्रॉलिंग वैल्यू, स्क्रॉल करना किसको कहते हैं, ध्यान से देखिए। सपोज, सपोज आप इसको ले लें, ये एक व्हील है, यहाँ एक रेड मार्क लगा दीजिए, ठीक है, रेड मार्क लगा दीजिए, इसको ध्यान से देखिएगा, ये मेरी उंगली रेड मार्क, अब इसने रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया, यूँ घूमता गया घूमता गया, जहाँ से स्टार्ट किया था वहीं पहुँच गया। तो इसको कह रहे हैं आप वन रिवॉल्यूशन कंप्लीटेड। इसने एक चक्कर मार दिए, अगेन चक्कर अगेन चक्कर, बार बार घूमने लगा, बार बार पुनरावृत रिवॉल्यूशन होने लगी इसकी। दैट मीन्स वो स्क्रॉल करने लगा। तो स्क्रॉलिंग वैल्यू से प्रश्न अब ज्यादा पूछने लगा। समझिए स्क्रॉलिंग वैल्यू क्या है। ए टू जेड जब आप लिख रहे थे तो एक्चुअली एक से लेकर 26 लिख रहे थे, और एक प्रश्न में मना कर दिया गया था जेड के बाद अल्फाबेट में नहीं पढ़ना है। याद आ रहा है आपको कुछ? क्योंकि इंग्लिश अल्फाबेट में नंबर्स ऑफ लेटर 26 होते हैं, 26 नहीं होते, 27 में की गुंजाइश नहीं है। लेकिन A to Z, again A to Z scroll, again A to Z scroll, again A to Z scroll, तब तो भाई एक ही एक पोजीशन बनेगी analogy में। अब ए फिर से आ गया, याद रखिएगा जेड 26वें नंबर पर आया था और यहाँ से आपने स्क्रॉल कर दिया तो ए कितने नंबर पर आएगा, 27 नंबर पर। बी की वैल्यू इस बार कितनी हो जाएगी, 28, और सी की 29। इतना ही रहने दीजिए, इसी से सीख जाएँगे हम लोग। ए एक्चुअल नंबर क्या है उसका, एक्चुअल डिजिटल वैल्यू क्या है, उनके आने के क्रमानुसार उनको जो वैल्यू दी जाती है वो उसकी एक्चुअल डिजिटल वैल्यू होती है one two three respectively A B C का, है ना, वन टू थ्री। ध्यान से देखिएगा, हमने कहा आपको भाई 26 तक जो आप पुकारती हैं, 26 तक, उसको हम लोग नाम देते हैं वैलिड वैल्यू, नहीं, और 26 से आगे हो गया 27, 28, 52, 47, 49, 42, 35 आदि। जैसे ही 26 को हमारी संख्या पार कर जाती है वो वाली वैल्यू हमारी हो जाएगी स्क्रॉलिंग वैल्यू, पुनरावृत्त मान हो जाएगा। तो ए की वैल्यू कितनी हो गई स्क्रॉल्ड वे में 27, बी के स्क्रॉल 28, सी 29, जबकि ए की वैल्यू एक थी छात्रों देखेंगे उससे 26 ज्यादा, इससे 26 ज्यादा, इससे भी 26 ज्यादा। तो इस इसको अपनी भाषा में पुकारते हैं। 26 तक पुकारें तो वैलिड मान, 26 को पार कर जाएँ तो स्क्रॉलिंग। मेरे साथ पांचवी वैल्यू वैलिड, अठारहवीं वैलिड, बाईसवीं वैलिड, चौथी वैलिड, बट 32 स्क्रॉलिंग। क्यों स्क्रॉलिंग? क्योंकि इसने 26 को क्रॉस कर दिया, 26 को पार कर गया ये।
42 स्क्रॉलिंग, 51 स्क्रॉलिंग। अब ये बताइए कि 27 को स्क्रॉल कह क्यों रहे हैं आप? आप जवाब देंगे 27 में 26 लेटर एक्स्ट्रा आ गया है, इसलिए ये स्क्रॉल्ड है। 42 क्या है भाई? 42 स्क्रॉल्ड वे में है, स्क्रॉलिंग वैल्यू है। तो स्क्रॉलिंग क्यों है? तो आप सीधा सीधा कहेंगे इसमें 26 लेटर एक्स्ट्रा है। ठहरिए, अभी आप जो कहे उसको दोहरा रहे हैं। किसी ने कहा कि भाई ये वैल्यू स्क्रॉल्ड है, क्यों है स्क्रॉल्ड? 26 इसमें एक्स्ट्रा दिए हुए हैं, तो भाई स्क्रॉल में 26 बाहर निकाल लें तो स्वाभाविक है आपकी वैल्यू वैलिड निकल जाएगी। बना एक फार्मूला, स्क्रॉलिंग वैल्यू दी गई है मतलब 26 से पार वाली वैल्यू दी गई हो, आपको वैलिड की आवश्यकता है प्रश्न बनाने में, तो तय मानिए उसमें से क्या करेंगे, 26 को माइनस कर देंगे, स्क्रॉल्ड माइनस ट्वेंटी सिक्स बराबर वैलिड। या दूसरी भाषा में आप कह लें अगर किसी वैलिड में 26 ऐड कर दो तो वो उसकी स्क्रॉलिंग वैल्यू निकल जाती है। ये वाला फॉर्मूला देखिए, सीखना है, सीख गए, सीखना क्या, एफ की वैल्यू निकालते हैं। एफ की वैल्यू होती कितनी, 6, 6 में आप 26 जोड़ दें तो ये हो गया 32। एफ की वैल्यू 6 भी होती है और ट्वेंटी, सॉरी, 32 भी होती है। 32 कैसे वैल्यू, वैल्यू स्क्रॉलिंग वैल्यू। तो इस प्रकार आप सीख रहे थे valid value, opposite value, opposite letter and scrolling value. तो एफ की स्क्रॉलिंग वैल्यू कहाँ लिखा जाए, यहाँ लिखते हैं ना स्क्रॉलिंग वैल्यू, यहाँ पर मेरे साथ साथ, अ, राइट डाउन करेंगे। एफ की वैल्यू 6, 6 में 26 जोड़ो, वैल्यू आ गई 32। कैसी वैल्यू, स्क्रॉलिंग। एच की वैल्यू 8, 8 में 26 जोड़ें 34, that is scrolled. I nine plus twenty six, thirty five scrolled. K eleven plus twenty six, thirty seven scrolled. अब अचानक किसी लेटर ने लिख दिया वहां 42। आपको पता करना है, इस क्वेश्चन का डेटा ऐसा है कि आपको ये पता करना है कि फोर्टी सेकेंड पोजीशन पर, बयालीसवें स्थान पर कौन सा लेटर आता है। तो आप समझ गए बयालीसवां कैसा लेटर है, स्क्रॉलिंग है, स्क्रॉल्ड है। ऑब्वियस इसमें 26 ज्यादा है तभी ये स्क्रॉल्ड है। तो आप क्या करेंगे, इसमें से वैलिड निकालने के लिए 26 माइनस कर देंगे, is equal to 16, sixteen position पर लेटर मौजूद पी, आपका जवाब पी होगा। पी कितने नंबर पर, 42 भी और 16 भी। तो इस प्रकार किसी भी लेटर की कौन-कौन सी बातें याद रखनी है, एक तो वैलिड याद रखना है पहली बात, दूसरी अपोजिट वैल्यू याद रखनी है उसकी, तीसरा अपोजिट लेटर याद रखना आपको, फिर आपको उसकी स्क्रॉलिंग वैल्यू याद रखनी, यानी किसी भी लेटर की चार प्रकार की वैल्यू अभी तक हम लोग सीखे हैं और पता नहीं प्रश्नकर्ता की मर्जी किस वैल्यू से, अ, हो जाए, हम लोग चारों की तैयारी करके रखेंगे। आप सभी लोग इसको राइट डाउन कर लिए होंगे। analogy के प्रश्नों को बनाना प्रारंभ करें उससे पहले कुछ तो बेसिक जानकारियां आपको चाहिए। राइट डाउन करने के बाद थोड़ी बात और, इतने के बाद अभी का जो प्रश्न देखा जा रहा है छात्रों, सभी आयोग, चाहे वो Bihar ssc हो, ssc सेंट्रल हो, रेलवे हो, बैंकिंग हो, बैंकिंग तो कमोबेश नहीं है, बहुत कम प्रश्न इसका इस्तेमाल करता है। ये सब ना अभी अल्फाबेट में और थोड़ा सा मेहनत कराना चाह रहा है आपको। वो मेहनत आप देखिए कौन सा मेहनत है। अब आपसे कोई कहे कि भाई ई, आपके प्रश्न में यह ई करेक्टर है, छात्रों ई करेक्टर है, तो अब आप बताइए ई को आप कौन कौन सी वैल्यू देंगे। पहली वैल्यू 5, ये कौन सी वैल्यू है? ये वैलिड वैल्यू है, ठीक है। ई की दूसरी वैल्यू 22, कौन सी वैल्यू ये? आप कहेंगे ये इसकी अपोजिट वैल्यू है। तीसरी बात वी, ई और वी का क्या रिश्ता है? आप कहेंगे यह इसकी अपोजिट लेटर है। और ई की वैल्यू 31, ये कौन सी वैल्यू? याद कीजिए अभी अभी पर स्क्रॉलिंग वैल्यू है इसकी। अब आपको बताते हैं ई की वैल्यू 2 भी होती है। ये 2 कहां से आ गया? 2 का तो हम लोग सुन-, सुने थे बी, ये 2 कैसे है? अब प्रश्नकर्ता ने क्या किया कि पांचों वावेल्स को अलग लिख दिया, ए ई आई ओ you. Vowel में उनके आने के क्रमानुसार आप गौर से देखिए इस प्रकार। वॉवेल में सबसे पहले आने वाला vowel A, then E, then third number पर I, fourth is O, fifth is U. तो ई की वैल्यू और मिल गई पांच प्रकार की। इसका क्या है? ये according to vowel order, vowel order के आधार पर। अब किसी भी एक लेटर की इतनी कम से कम जानकारियां तो आपको रखनी होगी। जानकारियां मतलब याद कर रहे हैं एग्जामिनेशन में, ऐसा भी नहीं। मतलब ई जैसे ही आया तो ई की 5, 22, वी, 31, 2, अब इसमें से किसी का भी वो प्रयोग कर सकता है। वर्णों से संबंधित जो, आ, जानकारियां हासिल करनी है analogy को बनाने से पहले, वो हुई संपन्न। अब आइए संख्याओं से तो संबंधित प्रश्न होते हैं। संख्याओं राइट डाउन करेंगे सब लोग, इतनी सारी वैल्यू आप लोग जरूर याद रखेंगे, प्रश्न बनाने में काफी सुविधा होगी, खास करके तब जब आप संयुक्त अभ्यास करेंगे, कई चैप्टर्स के प्रश्नों का संयुक्त अभ्यास चलेगा तो उसमें प्रश्नों का जखीरा आपके सामने आएगा, मजा आएगा बहुत उसमें। अब आ जाइए नंबर्स के बारे में। देखिए नंबर्स में मैथमेटिकली आप जितने नंबर को जानते, सम को जानते, इवन ऑड को जानते, अभाज्य संख्या को जानते, रूढ़ संख्या को जानते, वर्ग संख्या, घन संख्या, ये पहले से परिचय है। प्रश्न ने क्या किया, प्रश्न और डीप वे में जाकर पूछने लगा। मेरी तो आपसे सलाह होगी सभी नंबर का परिचय आपके पास होना चाहिए।
और ये आपके पास पहले से मौजूद है। हमारे को क्या चाहिए? इसमें से सबसे ज्यादा पहचान आपको प्राइम नंबर की पहचान होनी। पहचान मतलब ऐसा नहीं एक तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह ऐसे रैपिडली एक से सौ तक में जितने भी प्राइम नंबर होते हैं वो आपको याद रखना होगा। आपको एक बात बता दें, ssc सीजीएल ने इधर पिछली बार क्या किया, मैक्सिमम दो इयर्स होंगे, दो भी नहीं हुआ होगा पिछले वर्ष 701 एक सीरीज कॉम्प्लीशन का आंसर दिया जो कि प्राइम नंबर था। प्राइम नंबर की सीरीज थी जो पकड़ी नहीं जा रही थी ऑर्डर। आप सोचिए 701 701 का यूज किया है, बच्चे याद कितना कर रहे हैं, एक से सौ तक। भाई एक से सौ तक के प्राइम नंबर को तो आप सेकेंडों में रैपिडली बोल देना है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह ऐसे करके कंटिन्यू। तो प्राइम नंबर आप जितना ज्यादा पहचान सकें एक से लेकर के आपकी क्षमता तक, ठीक है। आप स्क्वायर नंबर याद किए होंगे, मैथ्स के सर स्क्वायर नंबर को याद करने की सलाह आपको दिए होंगे, उसमें कई प्रकार के टेक्निक भी सीखते हैं, आप कुछ भी सीखें। स्क्वायर नंबर एक से लेकर तीस तक बिल्कुल याद होना चाहिए, ओठ पर याद। ओठ पर याद का मतलब कंठाग्र नहीं, ओठाग्र। आपका जवाब आज के आज के कंपिटिटिव एरा में जवाब अगर कंठ में है तो गए आप, ओठ में होना चाहिए, ओठाग्र होना चाहिए, ओठ के आगे आपका जवाब होना चाहिए। मेरे को one two thirty square number आपसे चाहिए। अच्छा, क्यूब नंबर भी चाहिए, ये चलिए थोड़ा हल्का कर दे, वन टू ट्वेंटी बाद में बढ़ा लेंगे, लेकिन कैसा, ध्यान से देखिए छात्रों, छह का क्यूब आपने याद कर लिया, सबों ने याद कर लिया, हमको भी देखिए याद है दो सौ सोलह। प्रश्न छह के क्यूब डायरेक्ट दो सौ सोलह से हो तब तो प्रश्न आसान होता है। देखिए प्रश्न किससे था, दो सौ बाईस से, छह का रिश्ता दो सौ बाईस, सिक्स के क्यूब में सिक्स को ही जोड़ने से इतना होता है। ये काम आप कॉपी पर करें एक बार, one two thirty square number and one two twenty cube number पर। अच्छा एक काम और, दो सौ दस को भी पहचानेंगे आप, ये सिक्स क्यूब माइनस सिक्स है। भाई आप चार सौ बत्तीस को भी पहचानते होंगे, समझ गए होंगे, ये सिक्स के क्यूब का दो गुना है। तो भाई आप, आप, आप दो सौ आठ को भी पहचानते हो, सॉरी वन जीरो एट को भी पहचानते होंगे, सिक्स का क्यूब का आधा है। क्या आप छह सौ बारह को नहीं पहचानते? दो छह के क्यूब जो दो वन छह लिखा जाता है उसका रिवर्स ऑर्डर सिक्स वन टू। तो आप देखिए स्क्वायर नंबर सिक्स का क्यूब दो सौ सोलह रटे बैठे हैं और एग्जामिनेशन हॉल में आप वापस लौटने के बाद कहते हैं भाई प्रश्न बहुत कठिन था। प्रश्न कठिन नहीं था, आपने या हमने मेहनत नहीं किया घर में। किसी ने कहा किसी किताब में लिखा था square number one two thirty की सूची दी गई थी, डेटा दिया गया था, याद कर लिए, हमको लगता है काम खत्म। ऐसा कुछ भी नहीं।
अब देखिए प्रश्न, प्रश्नकर्ता ने, चाहे आयोग किसी का भी हो, बिहार का हो, राजस्थान का हो, कहीं का भी हो, उसने क्या किया, 222 से प्रश्न पूछे, है ना। ये क्या है, छह के क्यूब में खुद छह को जोड़कर। तो आपको क्या करना है, इतना काम कर लेना है। अच्छा बताइए, छह के क्यूब से नाइन का क्या रिश्ता? छह के क्यूब का मतलब 216, 216 के भीतर उसके सभी अंकों का योगफल नाइन है। छह का रिलेशन अगर नाइन से दे दिया, हम लोग सोच रहे हैं तीन जोड़ा है, एक्चुअली इसने क्या किया, छह के क्यूब के भीतर क्यूब की जो संख्या प्राप्त हुई उसके भीतर जितने अंक हैं उनके अंकों का योगफल था वो। तो इतना मेहनत करेंगे ना आप, उम्मीद है आप नंबर से रिलेटेड इतना मेहनत जरूर करेंगे। अब किसी को मान लीजिए फोर फाइव का स्क्वायर याद करना है तो वो 25 पर ना रुके, भाई 30 को भी पहचाने, ये फाइव क्यूब प्लस फाइव है तो फिर वो 20 को भी तो पहचानेगा। फाइव स्क्वायर माइनस फाइव है, वो 50 को भी तो पहचान रहा है, वो सेवन को भी तो पहचान रहा है। 50 क्या है, उसका दो गुना, ये सेवन क्या है, उसके भीतर अंकों का योगफल। जब आप इस पर बहुत सारा काम करेंगे आप देखेंगे थर्टीन स्क्वायर प्लस तेरह बराबर चौदह का स्क्वायर माइनस चौदह। ये तो आपको रटना है ना, तेरह का स्क्वायर रटे वन सिक्सटी नाइन, तो तेरह का स्क्वायर प्लस तेरह one eight, one eighty two, ये भी तो याद करना होगा आपको ना। तो आप देखेंगे ये चीज मिलेगा, इससे अच्छा खासा प्रश्न analogy का बनता है। तो इस प्रकार आपके होमवर्क बढ़ते चले गए। उधर valid value, scrolling value, opposite letter and opposite value, और फिर प्राइम नंबर तो आपको याद करना ही है, स्क्वायर नंबर इस तरह से अपनी कॉपी में वर्क करना है, क्यूब नंबर से भी संबंधित कुछ वर्क कर लेने हैं, तब जाकर आप देखेंगे analogy के अधिकांश प्रश्न आपसे बहुत जल्द बनने लगेंगे। आइए कुछ शेष बातें देखते हैं, कुछ डेटा जिसमें आपसे कहा गया था ना कि इसकी एरिया थोड़ी ब्रॉड है, एरिया बहुत लंबी चौड़ी है। कम से कम यहाँ वीडियो को पॉज करें और इसमें जितनी भी आ, सूची दी गई हैं, जैसे country and capital, state and capital, country and currency, then instrument and measurement, quantity and unit, या फिर आगे जाएंगे animal and movement, animal thing. अब देखिए एक प्रश्न आपको बताएं, उसने क्या किया, बहुत इजीली दे दिया काव का रिलेशन काफ से, गाय का संबंध बछड़ा से, तो फिर तिलचट्टे का संबंध किससे? अब देखिए तिलचट्टा भी दैनिक जीवन में देखे, देखा जाने वाला जानवर है, लगभग हम लोग देख ही लेते हैं, सब लोग देखे हैं उसको, गाय को भी हमने देखा है। अब आयोग की इच्छा है जब गाय की संतान को आप बछड़ा जानते हैं तो जिस जानवर को आप देख रहे हैं उसको तो जानना होगा, उसके बच्चे को, उसके फीमेल को, उसके Sound को। तो उसने तिलचट्टे का पूछा, गाय का इजी कर दिया, गाय का बछड़ा तो बच्चे ने सोचा कि चलो बड़ा ही आसान प्रश्न है तिलचट्टे का, अभी जस्ट पूछा गया कुछ महीने पहले, निम्फ होता है, N Y M P H.
इसे देख भी लेंगे आप। इसी प्रकार आप आवाज दिया तो गाय का संबंध रंभाना से, कैटल, कैटल कोई भी कैटल है तो उसका आवाज रंभाना, उसकी साउंड रंभाना। अब पूछा क्या आपसे, डॉल्फिन का। कितना काम करना है हम लोगों को, क्या analogy को ऐसे ही छोड़ सकते हैं क्या? analogy को कुछ प्रश्न बनाकर ये आश्वस्त हुआ जा सकता है क्या कि analogy कंप्लीट हो गया हमारा? नहीं, बहुत सारी बातें हैं। Individual and dwelling place, animal things and keeping places आदि, वर्ड, वर्ड एंड इंटेंसिटी है या फिर पेयर रिलेशनशिप, ये जो डेटा दिया है इस पर आप जरूर काम करेंगे। अधिकांश देखा गया कि इसी डेटा से प्रश्न होता है, और तो कई प्रकार के ट्रेडिशनल या स्टैटिक जीएस जीके जिसको कहते हैं उस पर भी बहुत सारे काम हम लोगों को करने हैं। आइए छात्रों, प्रश्नों की बारी आ गई तो हम टाइप वाइज प्रश्न देखते हैं। पहला जो शब्द समरूपता है, वर्ड analogy है, कोई आवश्यक नहीं कि यह वर्ड जो है वो मीनिंगफुल हो ही, मीनिंगफुल ना भी हो सकता है, दोनों कंडीशन में। पहला प्रश्न जो आपके सामने रखा हुआ है बहुत ही आसान प्रश्न है और उसका आप जवाब दे पा रहे हैं। अस्पताल और रोगी का जो संबंध है, नहीं हॉस्पिटल एंड पेशेंट का, वही विद्यालय का संबंध किससे? आप सभी लोग निश्चित तौर पर इसी को चुने होंगे। अस्पताल में सेवाएँ रोगियों, रोगियों की, तो विद्यालय में सेवा किसकी भाई? विद्यार्थियों की। दूसरा, गेहूँ का संबंध अनाज से, यहाँ जो भी संबंध, यहाँ क्या किया आपने, अस्पताल और रोगी के बीच पहले दो शब्दों के बीच जैसा रिश्ता आपने पहले सुनिश्चित किया, वही ना आप विद्यालय और विद्यार्थियों के बीच रखे थे। यहाँ भी आपको करना है, गेहूँ का अनाज तो चाय का क्या भाई, चाय तो पेय भी है और चाय तो पत्ता भी है, जवाब क्या देंगे आप? सोचिए। पेय मतलब पीने योग्य है ना। अगर गेहूँ छात्रों, गेहूँ की अनाज की जगह पर अगर खाद्य होता, खाद्य का मतलब खाने योग्य, आप समझ गए होंगे अब चाय का संबंध पीने योग्य होता। लेकिन गेहूँ अनाज है तो चाय एक्चुअल क्या है, लीफ है, है ना। जैसा रिश्ता इधर जिस प्रॉपर्टी के आधार पर सेम प्रॉपर्टी हम लोग उधर रखते हैं तो ये सही जवाब हो जाता है। दूसरा प्रश्न आप देखेंगे तो ये लेटर सिमेट्री लेटर analogy है, वर्णों का प्रयोग। छात्रों पहले प्रश्न को अगर आप बनाएँगे, इसने क्या कहा है, बी और F is related to D H, how is P S related to P S, कैसे रिलेट करेगा? देखिए अगर ये प्रश्न काफी कठिन पूछ दे, ऐसा हो सकता है कभी कि काफी कठिन पूछ दिया, घबराना नहीं। वैल्यू तो पता है ना, बी की टू और एफ की सिक्स, डी की फोर और ये, ये एट।
जरा इनको देखिए आप, two plus two four six plus two, दोनों में दो दो ऐड किया। भाई जो रिश्ता यहाँ रखा गया है वही आप रखेंगे ना, तो P की वैल्यू 16 में 2 ऐड करेंगे तो 18R और S 19 में दो जोड़ेंगे तो 21, यानी you are you answer होगा। लेकिन छात्रों इतना देर लगाएंगे क्या आप, इतना देर? तो मेरे साथ पढ़िए। और अगर लेटर, ये जो लेटर है असेंडिंग ऑर्डर में चल, बी एफ डी सब असेंडिंग में चल रहा है, तो बिल्कुल लिखने की जरूरत नहीं, मेरे साथ पढ़िए। बी ऐसे पुकारेंगे वहां पर, बी सी छोड़ के डी एफ जी छोड़ के एच, है ना, एक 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 रिमूव है। देखिए हम पढ़ कैसे रहे। अच्छा आप कहेंगे आपके लिए तो बहुत आसान था, बी सी छोड़कर डी एक ही के बाद, चार के बाद होगा तो क्या होगा, B C D E F छोड़ के जी, यही ना कर सकता है, उंगली का सहारा लेंगे वहां पर। बी सी छोड़कर डी एफ जी छोड़कर एच, तो सेम काम कीजिए, पी आई क्यू छोड़ो आर लिखो, एस टी छोड़ो यू लिखो, आया ना मौखिक जवाब। ऐसे ही ये जो तरीका अभी था उंगली पर, वैसे ही करने की कोशिश करेंगे, ये फायदा देगा आपको। आगे आइए, ध्यान से देखेंगे, ई एफ लगातार, जी एच आई एक छोड़ के आई, जे के छोड़ के एल, के एल एम छोड़ के ओ, एल एम एन तीन छो को छोड़ दिया। या तो इस प्रोसेस को करें या तो आप कोडिंग की जो वैल्यू रखते हैं ये इसको अवॉइड करें ना भाई। देखिए कितनी आसानी से बनेगा, E F E F direct, तो एफ जी। नहीं विश्वास होता तो एक बार थोड़ा इधर चले आए, क्या आपको सपोर्ट कर रहा है ऑप्शन, बिल्कुल सपोर्ट कर रहा है, आगे की ओर बढ़िए। जी एच छोड़ के आई, तो एच आई छोड़कर जे, क्लियर, आई जे के छोड़कर एल, देखिएगा यहां आई जे के छोड़कर एल, तो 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 जे के एल छोड़कर एम, ऐसे पुकारेंगे वहां पर। अब के ओ की बारी आती है, पढ़िए तो के एल एम एन तीन छोड़ के ओ है, फिर से देखिए के हटाइए, के के बाद एल एम एन फिर ओ, तो आप क्या करेंगे एल एम एन ओ छोड़ देंगे, आखिर में पी, आपका जवाब जी जे एम पी है ना ऑप्शन में। तो ये करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। डिजिटल वैल्यू हमारे पास याद है तो प्रश्न तो बनना ही बनना है, ये तो तय हो जाता है कि प्रश्न हमारा बनेगा ही बनेगा। लेकिन जब हम डिजिटल वैल्यू के बिना प्रश्न बना सकते हैं, तो यहां देखिए सब लोग, क्यू आर छोड़कर एस है ना, यू भी छोड़कर डब्ल्यू, डी ई छोड़कर एफ, आई जे छोड़कर के। ऑप्शन सपोर्ट कर रहा है, यहीं पर आंसर आ भी चुका है। अब तीसरे चौथे की बात करेंगे आप तो X Y direct, O P direct, M N direct, Z A direct, यहाँ स्क्रॉल्ड हो गया ये W K P A, option number D. देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर में होता है तो देखिए A B C D E F G H तो हम लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। अब उधर से आप पढ़ेंगे Z Y X W V U T, ये नहीं पढ़ पाएंगे आप। तो ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर का प्रश्न होगा तो डिजिटल वैल्यू रखकर आप बनाएं। अगर असेंडिंग ऑर्डर का प्रश्न है तो उंगली पर बीच वाले जो बीच में रिमूव कर रहा है वर्णों को, उसको रखकर बनाए ना, प्रैक्टिस करें, बिल्कुल बनेगा। टाइप नंबर थ्री, नंबर से संबंधित, संख्या से संबंधित संख्याओं का परिचय मिल गया है। ठीक है, सिनॉप्सिस की घड़ी है तो प्रश्न आसान आपके सामने रखे गए हैं, लेकिन प्रैक्टिस सेशन में ऐसा नहीं होने वाला है। प्रैक्टिस सेशन, सेशन में आ, प्रश्नों की तीव्रता थोड़ी बढ़ी हुई रहेगी। क्वेश्चन होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, तो उसमें थोड़ी तीव्रता तो बढ़ेगी। यहाँ आसान है, इसमें बहुत सारा काम कर लिए। स्क्वायर नंबर के साथ आपको एक सलाह दी गई, क्यूब के साथ सलाह दी गई, अभाज्य संख्याओं के साथ सलाह दी गई, सारा पूरा करके रखेंगे। ये देखिए यहाँ क्या रिश्ता, देखिए फर्स्ट एलिमेंट का स्क्वायर है, तो नीचे दिए गए चार ऑप्शंस में से कौन से ऑप्शन में फर्स्ट एलिमेंट का स्क्वायर, ये तो ए में ही दिख रहा होगा आपको, पंद्रह का तो दो सौ पच्चीस, दस का एक सौ, बाईस का फोर एट फोर। आइए यहाँ पर बीस और ग्यारह, छात्रों एक बात का ध्यान रखेंगे, संख्याओं के साथ ऐसा होता है, जिन दो संख्याओं में आप रिश्ता ढूंढ रहे हैं कई प्रकार के रिश्ते हो सकते हैं। आप वैसे ही रिश्ते का चुनाव करें जिस रिश्ते से आने वाला परिणाम आपके विकल्प में होना भी चाहिए। आपने यहां सोचा बीस और ग्यारह का रिश्ता, हम सोचते हैं पहले सर पहले एलिमेंट में नाइन माइनस कर दे तो इलेवन मिल जाता है, twenty minus nine it means eleven, ये रिश्ता है, बीस और ग्यारह का रिश्ता है, कट नहीं सकता ये रिश्ता। तो एक सौ दो में नौ घटा देते हैं, दो घटाए तो सौ सात, नाइन्टी थ्री। क्या नाइन्टी थ्री ऑप्शन में है? छात्रों <clears throat> देखिए बीस और ग्यारह का यह रिश्ता कहना कि बीस minus nine equal to eleven बिल्कुल सही है, गलत नहीं है। लेकिन जब इसी रिश्ते को एक सौ दो में हम रखते हैं तो ऑप्शन नहीं मिलता है, यानी वह रिश्ता सोचना बेकार। अब दूसरा सोचते हैं, हम्म, दूसरा क्या सोचते हैं, बीस को आधा कर देते हैं, दस में एक जोड़ देते हैं ग्यारह, यह भी एक रिश्ता है। आप कहेंगे सर ये कैसे वहां प्राप्त किया जाएगा, कैसे पता किया जाएगा? आ गया ना मन में ये बात। तो analogy को कैसे आसान चैप्टर्स कहने लगे हम लोग। तो analogy पर भारी प्रैक्टिस करनी होगी। अल्फाबेट और analogy को दोनों एक साथ प्रैक्टिस करेंगे, फिर क्लासिफिकेशन हो जाएगा। पांच चैप्टर का जो नाम हम रैपिडली ले लेते हैं, फिर से लेते हैं alphabet, analogy, classification, series, inserting the missing character, include कर दीजिए कोडिंग डिकोडिंग को भी। इस छह चैप्टर पर भारी पकड़ बन गई तो Bihar ssc के द्वारा पूछे गए प्रश्नों के अधिकांश प्रश्नों के बनने की संभावना बढ़ जाती है हमारी। अच्छा, तो ये तो प्रैक्टिस होगा। बीस को आधा कर दें आप, हो गए कितने, दस। देखिएगा यहाँ रिश्ता है, first element is divided by two plus one is second element. Then ऐसा इसको भी करते हैं भाई, एक सौ दो को दो से डिवाइड करते हैं, मिले कितने, fifty one plus one is equal to fifty two, और ऑप्शन में मौजूद, इसलिए इस वाले रिश्ते को आयोग मानेगा। और वो जो माइनस नाइन वाला था, माइनस नाइन ही था ना, उसको नहीं मानेगा, जबकि बात सही है। बीस और ग्यारह में क्या रिश्ता है, अगर किसी ने आपसे पूछा, आप कहेंगे बीस में से नौ घटाए तो ग्यारह मिला, ये रिश्ता है, बिल्कुल रिश्ता है, कट नहीं सकता ये। लेकिन इस ऑप्शन के ख्याल से, इस प्रश्न के ख्याल से वो रिश्ता इसमें था ही नहीं। आगे आ जाइए, ये तो सब लोगों ने बना लिया होगा, बहुत जल्दी बनाया होगा। सात का स्क्वायर निश्चित तौर पर दिख रहा होगा, सात का स्क्वायर प्लस एक, तो यहाँ पर आपका क्या जवाब होगा, eleven square, one twenty one plus one, one twenty two. छात्रों आया है एक जवाब वन ट्वेंटी टू, हमारे ऑप्शन में भी तो होना चाहिए। ढूंढते हैं, मिल गया हमारा, अब जवाब सही होगा। अर्थात इधर से जिस भी रिश्ते से आप प्राप्त करेंगे वह रिश्ता सही तभी माना जाएगा जब दिए गए ऑप्शन में वह विकल्प मौजूद हो तब, है ना। यहाँ सात का स्क्वायर प्लस एक आप कितनी जल्दी ढूंढ पाए थे, और यहाँ जब बारी आई थी तो आपको लगा कैसे ढूंढेंगे, यहाँ कैसे ढूंढ लिए, क्योंकि फिफ्टी एक खास स्क्वायर नंबर के आसपास की संख्या है उनचास के, और यहाँ रिलेट कर रहा है सात से, तुरंत पकड़ लिए सात का स्क्वायर प्लस वन। तो वो जो स्क्वायर और क्यूब के साथ आपको बोले थे, जैसे सेवन का क्यूब याद करना थ्री फोर्टी थ्री में सेवन ऐड करो थ्री फिफ्टी में सेवन घटाओ, फिर उसका आधा, फिर उसका दोगुना, फिर उसके सभी अंकों का योगफल, ये सबों को एक बार जब कॉपी पर राइट डाउन कर लेंगे ना आप सारे स्क्वायर और क्यूब नंबर को, तो ये पहचानना बहुत आसान हो जाएगा। ये था type three, number symmetry, number analogy. आ जाइए based on general information, general knowledge, जिसको हम लोग ट्रेडिशनल या स्टैटिक जीके पुकारते हैं। छात्रों ये यह प्रश्न तभी बनेगा जब हमारी ट्रेडिशनल जीके मजबूत होगी। वो जो आपको सूची दी गई है वो, और तय मानिए अभी तो नहीं, analogy के सभी चैप्टर्स को हो जाने दीजिए, हम कोशिश करेंगे एक PDF, जितनी भी, जितनी भी सूचियां प्राप्त हो सकती हैं हमको वो उपलब्ध करा देते हैं, आप याद कर लेंगे। लेकिन याद करने का मतलब होता है।
पूछना भी। आप लोग एक दूसरे से पूछेंगे, फिर कभी मौका मिला तो हम पूछ लेंगे। आइए, कंगारू का संबंध ऑस्ट्रेलिया से क्या है? संबंध कंगारू का ऑस्ट्रेलिया से, राष्ट्रीय पशु का, फिर बता दीजिए ना, जिराफ किसका? नहीं पता है, अफ्रीका का। मोमबत्ती से मोम का क्या रिश्ता? मोमबत्ती बनता है मोम से तो कागज बनता है किससे? लीजिए भाई, बांस से भी बनता है, पेड़ से भी बनता है, लुगदी से भी बनती है, अरे भाई लकड़ी से भी बनती है, फंस गए। अब बताइए क्या करेंगे, ये तो मुसीबत हो गई। छात्रों, मोमबत्ती मोम से बनता है, ये कंफर्म, ये वास्तविक रिश्ता आया भी तो कागज तो बांस से भी बनता, पेड़ से भी बनता, लकड़ी लुगदी से भी बनता। अच्छा, मोमबत्ती मोम से बनता है, ध्यान से देखिएगा, मोम की प्रोसेस, वो वाली मोमबत्ती बनाते हैं हम लोग, मधुमक्खी के छत्ते से बनती है ना मोम, उससे बनाइए। पहले क्या होगा, ध्यान से देखिए, एक छत्ता होगा, उससे मोम तैयार करेंगे, तब जाकर मोमबत्ती बनेगी। यहां लिख दें छत्ता, इससे मोम तैयार होगा तब मोमबत्ती बनेगी। बांस से डायरेक्ट कागज नहीं बनता, पेड़ से डायरेक्ट कागज नहीं बनता, या लकड़ी से डायरेक्ट कागज नहीं बनता। इन तीनों से पहले लुगदी बनती है, पल्प। देखिए लीजिए, बांस पेड़ जो भी हो उससे बनी लुगदी, लुगदी से बना कागज। देखिए, अगर छत्ता का संबंध मोमबत्ती से होता तो यहाँ पेड़ बांस दिया जा सकता था। मोम से रिश्ता है मोमबत्ती का, द्वितीयक गुण है, यहाँ प्राइमरी प्रॉपर्टी नहीं है, सेकेंडरी प्रॉपर्टी है। तो आप देखिए यहाँ पर बांस लिखें, बांस तब लुगदी तब कागज, छत्ता तब मोम तब मोमबत्ती। ये लास्ट दो वाला है ना मोम, मोमबत्ती, तो आप भी तो लास्ट वाला लुगदी और कागज इस्तेमाल करेंगे, आपका जवाब क्या हो जाएगा, लुगदी। तो ये किस गुण पर आधारित है, इस बात का खासा ख्याल रखना पड़ता है हम लोगों को। आइए अगली बात, समूहों के आधार पर दिया गया प्रश्न, इसकी गुंजाइश रहेगी। एक प्रश्न आसान है छात्रों, वहां हम लोग दो करते थे, यहाँ ट्रिपल पेयर है। इसमें जो भी रिश्ता मिल जाए आपको छह पंद्रह और अट्ठाईस में, वही रिश्ता इनमें से किसमें है, चारों में से। देखिए पहला रिश्ता अगर हम प्राप्त करने की कोशिश करें तो फर्स्ट एलिमेंट में नाइन जोड़ो तो ये मिलता है, और इसमें थर्टीन जोड़ो तो मिलता है। नहीं, six plus nine fifteen and fifteen plus thirteen is equal to twenty eight. क्या यह रिश्ता मौजूद है? नीचे ढूंढते हैं। ये तो भाई फोर माइनस है, हटाइए इसको, ये सेवन प्लस है, ढूंढ क्या रहे हैं आप, प्लस नाइन, ये प्लस नाइन है, ये प्लस थर्टीन नहीं है। यहाँ देखिए आप, यहाँ पर प्लस नाइन है और यहाँ पर प्लस थर्टीन है, मतलब इस ये जो सेट दिया हुआ था तीन संख्याओं का, इन तीनों के बीच जो रिश्ता है वही रिश्ता दिए गए विकल्प में से किस विकल्प में मौजूद है, ये ढूंढ कर हम लोगों को बताना था। बात समझ में आई? तो यहाँ ढूंढ दीजिए फिर आप।
Eighty one seventy seven, it means minus four, सही है, सही है, ठीक है। ये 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 माइनस एट, अच्छा तो यहाँ दो प्रकार के रिश्ते मिलेंगे, माइनस फोर माइनस एट, ये तो ढूंढना ही है हम लोगों को। यहाँ एक और रिश्ता है, फर्स्ट में जितना माइनस सेकेंड में उसका दो गुना माइनस, ये भी एक रिश्ता है। फर्स्ट में जितना माइनस दूसरे में उसका दो गुना माइनस, तो ढूंढते हैं फिर माइनस फोर और यहाँ कितना माइनस, माइनस एट मिल गया छात्रों, पहले वाले में ही मिल गया, एक नंबर में ही मिल गया, ठीक ठाक नसीब हम लोगों को था, आगे जांच करने की आवश्यकता नहीं, पहले ही सेट में यह मिल गया तो हम जवाब ऑप्शन नंबर ए दे देते हैं। आगे देखिए टाइप नंबर सिक्स, अक्षर संख्याओं का मिश्रित प्रश्न। छात्रों साइनॉप्सिस में ऑलवेज लो इंटेंसिटी के क्वेश्चंस रखे जाते हैं आपको समझने के लिए, तैयार रहेंगे आने वाले वीडियोस में। प्रश्नों की तीव्रता तगड़ी होगी, अच्छे अच्छे शब्दों के साथ खेलेंगे, उस शब्दों के भावार्थ को जानेंगे। शब्दों का इस्तेमाल हम लोग आम बोलचाल की भाषा में कुछ करते हैं और उसका वास्तविक अर्थ कुछ और होता है और उस वास्तविक अर्थ पर आधारित analogy के प्रश्न होते हैं और हम आम बोलचाल की भाषा में उसको समझ रहे होते हैं। यही गलती हमसे होती है, इसलिए आने वाला वीडियो जिसमें अभ्यास करेंगे प्रश्नों के साथ, मिस मत कीजिएगा उसको। देखिए अब अक्षर और संख्याओं को मिश्रित कर दिया, फिर आपसे प्रश्न पूछा क्या बिगाड़ लेगा, कहाँ कोई प्रॉब्लम है छात्रों यहाँ, भाई इससे इसको देख लेंगे, इससे इसको, आदत है हम लोगों को, क्या पढ़कर जवाब देना, देखकर जवाब देना, बहुत लिख कर जवाब देना ये ठीक नहीं। बी और वाई ठीक से याद कीजिए छात्रों, बी और वाई में एक रिश्ता मिलेगा भाई, बी की वैल्यू टू होती है और वाई की वैल्यू ट्वेंटी फाइव होती है, इन दोनों का सम, सम ट्वेंटी सेवन होता है और जिस दो लेटर्स का सम ट्वेंटी सेवन हो वो अपोजिट पेयर ऑफ लेटर कहलाते हैं। तो बी का उल्टा वाई तो सी का उल्टा कौन एक्स, ये तो याद था हम लोगों को। सेकंड एलिमेंट इज थ्री का स्क्वायर, फिर सेकंड एलिमेंट क्या दिया आपके लिए फोर का स्क्वायर करें सिक्सटीन। क्या ये एक्स सिक्सटीन आपके, आपके ऑप्शन में मौजूद है? अगर हाँ तो जवाब सही चल रहा है, नहीं तो आपको दूसरी कोशिश करनी होगी। ये गलत नहीं है, दूसरी कोशिश करनी पड़ सकती है, लेकिन आपका जवाब तो एक्स सिक्सटीन छिपा पड़ा था, मार दिए बाजी आप। आगे देखिए एबीसी का संबंध, माय गॉड, यहां पर केवल वर्ण, अक्षर या लेटर्स, यहां लेटर के साथ साथ संख्याओं का भी प्रयोग, ऐसे प्रश्नों की भी गुंजाइश हो सकती है वहां पर। एबीसी का संबंध आसानी से जरा देखेंगे सब लोग, ए बी छोड़कर सी करते थे ऐसा, बी सी छोड़कर डी और सी डी छोड़कर ई, एक एक बीच का रिमूव करता है, वो काम कर लेते हैं पहले हम लोग। ए बी छोड़कर सी, सी डी छोड़कर ई और फिर सी डी छोड़कर ई, सी ई ई। ये हमारा भाग्य अच्छा है छात्रों की, हमारा आंसर यहीं पर सी ई ई थ्री फोर्टी थ्री हो गया। लेकिन क्लास है, हम लोग उसका भी रीजन जानने की कोशिश करेंगे ये थ्री फोर्टी थ्री क्यों। तो उससे पहले ये जांचनी हो, जांचना होगा कि दो सौ सोलह कहाँ से आया। या तो इस ए बी सी के सभी लेटर्स को जोड़ें तो ए की वैल्यू एक, बी की दो, सी की थ्री, तीनों को जोड़ दीजिए आप, तीन दो पाँच एक छः, समझ गए होंगे सब लोग। छः का ये क्या है, क्यूब। तो आप जब इनके सभी डिजिटल वैल्यू का सम निकालेंगे, A is one, C is three, C is three and their sum is seven, then seven का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री होएगा ना। आया जवाब? अब तो संतुष्ट है ना कि इसका जवाब सी ई ई थ्री फोर्टी थ्री हो जाएगा, नहीं? तो इस प्रकार आप analogy का पार्ट वन देख रहे थे। बार बार कहना भी अच्छा नहीं लगता है कि वीडियो को प्रचारित प्रसारित करें। सबसे पहले तो आप वीडियो को देखकर खूब वेल सेटिस्फाई हो जाएं और कमेंट बॉक्स का जब इस्तेमाल करेंगे तो आपकी संतुष्टि हमारे लिए प्रेरणादायी होती है। इसलिए हमारी भरपूर कोशिश होगी कि भाई आप हमसे जुड़े। फिजिकल अपीयरेंस हम लोगों का संभव नहीं हो पाता है, हम जुड़ तो रहे हैं आपसे इस बहाने, तो आप भी जुड़े और ढेर लोगों को जोड़ें। इसी प्रत्याशा के साथ, इसी अपेक्षा के साथ अगले वीडियो में आपकी प्रतीक्षा रहेगी। चलिए धन्यवाद, नमस्कार।